नमस्कार साथियों, Divya GYAAN के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मेरा नाम है गिरीश मिश्रा। दोस्तों, आज बागेश्वर में डीएलएड टीईटी पास अभ्यर्थियों द्वारा जो है नई शिक्षक भर्ती प्राथमिक में नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को निका, निकालने के लिए जो है कपकोट विधायक श्रीमान SURESH GARIYA जी को जो है एक ज्ञापन दिया है, जिसके आधार पर उन्होंने नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती निकलवाने की बात की है। तो उन्होंने एक ज्ञापन दिया हुआ है उन्हें आज। तो उसमें सेवा में श्रीमान SURESH GARIYA जी, विधायक कपकोट बागेश्वर उत्तराखंड, इसमें आज की तारीख है। विषय है इसमें नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती प्रारंभ करने के संदर्भ में। मान्यवर, सविनय निवेदन है कि राज्य में प्रारंभिक शिक्षक भर्ती पिछले तीन वर्षों से रुकी हुई है, जिस कारण से स्कूलों में शिक्षकों की भारी कमी हो गई है। क्योंकि एक छोटा बच्चा कच्चा घड़े के समान होता है, बिना शिक्षक रूपी कुम्हार के उनका भविष्य अंधकारमय हो जाता है। राज्य में फिलहाल दस हज़ार से ज़्यादा प्राथमिक विद्यालयों में पद रिक्त चल रहे हैं। वहीं डाइट से प्रशिक्षित शिक्षकों की संख्या भी लगातार बढ़ती जा रही है। और इन कैंडिडेट्स का कहना है कि जो डाइट से प्रशिक्षित जो है यहाँ पर शिक्षकों, टीईटी पास शिक्षकों की संख्या लगभग लगभग पाँच हज़ार से ज़्यादा जो है हो चुकी है, जबकि पुरानी भर्ती जो है पेंडिंग है, उस पर जो है कोर्ट का केस चल रहा है। जबकि इनका दावा है कि जो केस चल रहा है वो जो है N I O S D El Ed और जो है बीएड वालों के ऊपर है, तो उन पर पुरानी भर्ती जो सुचारू रूप से चालू नहीं हो पाई है अभी तक, उस पर जो है संशय बना हुआ है। तो ये चाह रहे हैं कि नई शिक्षक भर्ती इसमें निकल जाए, ठीक है। तो नई भर्ती परीक्षा में जो है बीएड तो सम्मिलित है नहीं, तो ये कह रहे हैं कि सिर्फ हम ही लोग बचेंगे, तो जो है जिससे सरकार को किसी भी प्रकार की समस्या का सामना करना नहीं पड़ेगा। साथ में इन्होंने कहा है कि शिक्षकों की कमी का खामियाजा नन्हे नन्हे बच्चों सहित पूरा राज्य भुगत रहा है। राज्य के युवा मुख्यमंत्री श्री पुष्कर सिंह धामी, जो युवाओं को के हितों को सदैव आगे रखते हैं, और शिक्षा मंत्री श्री धन सिंह रावत जी पर पूरे प्रदेश सहित डीएलएड प्रशिक्षितों की काफ़ी आशाएं हैं, जिससे राज्यों में प्राथमिक स्कूलों की व्यवस्था सुधरेगी और बेरोजगारों को रोजगार मिल पाएगा। अतः महोदय से निवेदन है कि हमारी समस्या को समझते हुए आप कम से कम तीन हज़ार से ज़्यादा पदों पर जल्द प्राथमिक शिक्षकों की नई भर्ती निकलवाने हेतु माननीय मुख्यमंत्री महोदय, माननीय शिक्षा मंत्री महोदय और संबंधित विभाग तक हमारी आवाज़ पहुंचाने की कृपा कीजिएगा। हम सदैव आभारी रहेंगे। प्रार्थी में हैं समस्त डीएलएड टीईटी प्रशिक्षु बेरोजगार बागेश्वर उत्तराखंड। और जो ज्ञापन देने वाले में से संजय टमटा, नवीन धामी, कविता कोरंगा, हेमचंद्र, नवीन, रोहित कलाकोटी, राशि कोरंगा, विनोद जोशी, गंगा सिंह आदि जो है ये लोग जो है ज्ञापन देने में वहाँ पर मौजूद थे। साथ में ये, ये है उनकी फ़ोटो आज की जो, जो है SURESH GARIYA जी के साथ ज्ञापन देते हुए। तो अगर इस पर प्रयास किया जाए तो आपको पता है कि पूरे राज्य में लगभग दस हज़ार से ज़्यादा पद खाली हैं प्राथमिक शिक्षकों के, पिछले चार सालों से भर्ती हुई नहीं है। तो अगर इस पर जो है सरकार पर ज़रा प्रेशर बनाया जाए, अपनी मांग को अच्छे तरीके से रखे रखा जाए तो आसानी से इस पर भर्ती हो हो सकती है। साथ में जो है यहाँ पर युवाओं ने बताया है कि हमने जो है लक्ष्य रखा हुआ है कि सत्तर जितने विधायक हैं राज्य में, उन्हें सभी में से सभी को जो है ज्ञापन देने का काम किया जाएगा, जिसमें से अभी तक दो विधायकों को बागेश्वर में दे दिया गया है। तो साथ में जो है इसके बाद जैसे ही ये काम पूरा होता है तो वैसे ही सभी जो है उसके बाद सभी ज़िलों के जो डीएलएड अभ्यर्थी हैं वो जो है CM Pushkar Pushkar Singh Dhami जी से भी मिलेंगे और साथ में जो शिक्षा मंत्री धन सिंह रावत हैं, एजुकेशन मिनिस्टर, उनसे भी जो है मिलने का जो है इन्होंने प्लान बनाया हुआ है। तो देखते हैं अगर ये प्रयास इनका लगातार जारी होता है तो आने वाले लोकसभा चुनाव से पहले जब तक जो है आचार संहिता जारी नहीं होती उससे पहले यहाँ पर भर्ती प्रक्रिया अगर निकल जाती है तो काफ़ी युवाओं का इसमें भला हो जाएगा। तो तब तक के लिए धन्यवाद, मिलते हैं अपनी नई वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय उत्तराखंड।